उत्तर प्रदेश से संबंधित जो भी आपके एग्ज़ाम आप देने जाते हैं वहाँ पर उत्तर प्रदेश से संबंधित जो जानकारियाँ हैं वो उसको लेकर काफ़ी सारे क्वेश्चन विभिन्न प्रकार के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। और एक जो एग्ज़ाम आपको लगातार पूछा जाता है वो है कि फैक्ट फैक्ट को लेकर काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं जो कि यूपी स्पेशल होते हैं, जिसमें उसके इतिहास को लेकर हो गया या फिर आप कहें उसके भौगोलिक भौगोलिक स्थितियों को लेकर हो गया। इससे तो क्वेश्चन आपको भूगोल, इतिहास, अर्थव्यवस्था से पूछे जाते हैं, लेकिन कई बार ऐसे जीके टाइप के भी क्वेश्चन आपको यूपी स्पेशल से पूछे जाते हैं। तो आज हम अपने इस वीडियो में उत्तर प्रदेश से ऐसे ही संबंधित क्वेश्चंस को यहाँ पर देखने वाले हैं जो थोड़ी भौगोलिक जानकारी के साथ साथ कुछ राजकीय स्थितियों को लेकर भी क्वेश्चन है और कुछ अन्य चीज़ों को लेकर भी यहाँ पर आपके क्वेश्चन है, एग्रीकल्चरल बेस हैं, अन्य तरीके के क्वेश्चन। तो आप यहाँ पर हम फैक्ट चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं, इसीलिए इसको नाम दिया गया उत्तर प्रदेश का एक अवलोकन। और इसके बाद फिर सारी चीज़ें अन्य अदर टॉपिक हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो चलिए आज देखते हैं। सबसे पहले जो क्वेश्चन यहाँ पर है, जो एक बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन आपको पूछा जाता है, भूगोल जब भी आप पढ़ते हैं तो भूगोल में ये क्वेश्चन बहुत आम है और ये है कि उत्तर प्रदेश की जो अवस्थिति है, जो भौगोलिक विस्तार है, वो किस एरिया में है, कितना अक्षांशीय और देशांतर का जो विस्तार है वो कैसा है। तो सबसे पहली चीज़ तो उत्तर प्रदेश जो है वो भारत का कैसा प्रांत है, एक सीमांत प्रांत है। सीमांत का क्या मतलब हुआ कि ऐसा जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कुछ सीमा जो बॉर्डर होती है उसे भी यहाँ पर ये साझा करते हैं। ठीक है, तो सीमांत प्रांत है। जैसे कि यहाँ पर देखें तो यूपी क्या है, यूपी जो बॉर्डर साझा करता है, सीमा एक छोर पे है आपका नॉर्थ एरिया पे, और नॉर्थ एरिया में देखें तो जो नेपाल है वो यहाँ पर इसके साथ ये बॉर्डर साझा करता है एक अंतर्राष्ट्रीय देश के रूप में। तो यहाँ पर इंटरनेशनल जो रिलेशन, इंटरनेशनल आपके जो बाउंड्री हैं उसको भी यहाँ पर उत्तर प्रदेश साझा करता है, पहला जो चीज़ है। तो उत्तर प्रदेश भारत का एक सीमांत प्रांत है और यहाँ पर एक बॉर्डर जो होता है नॉर्थ एरिया में आपका अंतर्राष्ट्रीय एक सीमा साझा करता है और वो सीधा सीमा जो होता है साझा किसके साथ कर रहा है, नेपाल के साथ। दूसरी चीज़, जब आप मानचित्र पढ़ते हैं, एटलस I think सभी के पास होगा, है ना, एटलस सबके पास होगा। एटलस में अगर आप देखिए जो भी है, जब मैप आप पढ़ने जाते हैं, मैप स्टडी बहुत ज़रूरी है। जब भी आप भूगोल पढ़ते हैं तो वहाँ पे मैप स्टडी अगर आपकी अच्छी है तो भूगोल की बहुत सारी जो भौतिक स्वरूप है, उसकी संरचना है, उसका विस्तार है, पर्टिकुलर स्थानीय क्षेत्र हैं, उनकी जो जानकारी है वो आपको फ्रेम हो जाती है आपके माइंड में, क्योंकि ये चित्रात्मक तरीके से आप ज़्यादा अच्छे तरीके से इसे समझते हैं। तो यहाँ पर जब आप उत्तर प्रदेश में जो भारत की बात करें, भारतीय मानचित्र की स्थितियों के आधार पर, तो तीस डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के तीस सॉरी तेईस डिग्री बावन उत्तरी अक्षांश से लेकर के तीस डिग्री चौबीस मिनट उत्तरी अक्षांश तक तथा सत्तर डिग्री पाँच मिनट पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य यहाँ पर आपका यूपी अवस्थित है। ठीक है, तो अक्षांश और देशांतर आपको यूपी का ध्यान रखना है। तो अक्षांश पूछे तो तेईस बावन ध्यान रखना है और उत्तरी अक्षांश और ट्वेंटी थ्री फिफ्टी टू से लेकर थर्टी ट्वेंटी फोर तक है। और वहीं अगर बात करते हैं कि देशांतर का विस्तार कितना है तो सेवेंटी सेवन फाइव से लेकर के एट्टी फोर थर्टी एट तक। दूसरी चीज किस किस अक्षांश में है, तो ये उत्तरी अक्षांश में, किस किस में है, उत्तरी अक्षांश में। और देशांतर की बात करें तो ये पूर्वी देशांतर में। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, उत्तरी पूर्वी स्थिति में आपको जो यूपी है वो स्थित है और ये आपका अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार इसका कितना है। इसके बाद एक और क्वेश्चन कि उत्तर जो उत्तर प्रदेश का विस्तार कितना है, ठीक है, कितना विस्तार है, विस्तार कितना है, तो यहाँ पर देखिए जो अगर हम पूरब से पश्चिम, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर देखें, उसके विस्तार की अगर हम वहाँ पर नापजोख करते हैं, वहाँ पर उसको नापने की कोशिश की जाती है वहाँ पर, तो कितना है, छह सौ पचास किलोमीटर। जब आप पूरब से, पूरब आपका किस साइड है, यहाँ पर पश्चिम बंगाल बिहार से होते हुए आप गुजरात साइड निकलते हैं, तो जब आप बिहार से होकर इंटर करें यूपी में और आप इधर आपका राजस्थान गुजरात साइड जाइए, तो यहाँ पर आपका जो विस्तार है कितना है यूपी का, छह सौ पचास किलोमीटर का विस्तार है। लेकिन यदि आप उत्तर से दक्षिण की ओर जाएं, ठीक है, उत्तर से दक्षिण की ओर यदि आप यूपी में यूपी में प्रवेश करते हैं, उत्तर कौन सा, नेपाल चाइना साइड है ना, तो यहाँ पर अगर आप नेपाल से इंटर करें यूपी में, तो यहाँ पर जो विस्तार है और फिर आप एमपी की साइड निकलते हैं, तो अगर आप उत्तर से दक्षिण की ओर यहाँ पर इनका विस्तार देखें तो कितना है, दो सौ चालीस किलोमीटर। ठीक है, तो छह सौ पचास और दो सौ चालीस, ये आपका नॉर्थ साउथ है, यहाँ पर दो सौ चालीस नॉर्थ साउथ है और ये आपका ईस्ट टू वेस्ट है। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है। तीन चीजें हमने देख ली, सीमांत प्रांत है, अक्षांश देशांतरी विस्तार हो गया, उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है, साथ ही उत्तर से दक्षिण और पूरब से पश्चिम की ओर इनका विस्तार कितना है। अब बात करते हैं अगला जो क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश का यहाँ पर क्षेत्रफल कितना है। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देखिए कितना है, दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में यहाँ पर आपका उत्तर प्रदेश का ये विस्तार है, जो कि यहाँ पर उत्तर प्रदेश वार्षिकी दो हज़ार सत्रह के डेटा में आपको दिखाया गया है। तो जिस तरह से भारत का वार्षिक भारत वार्षिक आता है, भारत इंडिया ईयर बुक आती है, उसी तरह के उत्तर प्रदेश की जो वार्षिकी है उसमें ये डाटा दिया गया है कि इनका जो कुल क्षेत्रफल का जो विस्तार है दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर का है। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि उत्तर प्रदेश भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना बड़ा हिस्सा है, कितना परसेंटेज यहां पर धारण करता है या विस्तार है उसका, तो यहां पर सेवन पॉइंट थ्री थ्री कितना है, भारत के कुल क्षेत्रफल का seven point three three percent U P का क्षेत्रफल है आपका। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको काफ़ी सारी फैक्चुअल चीज़ें हमने यहाँ पर भौगोलिक दृष्टिकोण से जो फैक्ट आपको क्वेश्चन पूछते हैं और ये सब पूछे जाते हैं। अक्षांश देशांतर विस्तार पूछा जाता है आपको, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण या फिर वर्ग किलोमीटर या फिर क्षेत्रफल, ये सब के सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे गए भी हैं। इसके बाद आता है जनसंख्या। उत्तर प्रदेश क्योंकि एक बड़ा राज्य है जनसंख्या के लिहाज से, और ऐसी स्थिति में इसको लेकर क्वेश्चन बहुत आम है जो पूछे जाते हैं।
तो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या के आधार पर बात करें तो विश्व में ब्राजील के बाद ब्राजील के बाद ये छठवें स्थान पर आएगा और उत्तर प्रदेश में देश की जनसंख्या का सोलह पॉइंट एक सात परसेंट यहाँ पर योगदान करता है। और यही चीज़ एक ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश अगर भारत में बात करें तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला प्रदेश भी कौन सा है, देश का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला प्रदेश भी आपका उत्तर प्रदेश है। तो ये जो फैक्ट हैं जनसंख्या से रिलेटेड, इनको भी यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। जनसंख्या के लिहाज से विश्व में छठे स्थान पर है, भारत में पहले स्थान पर है राज्य राज्यों के हिसाब से, और भारत उत्तर प्रदेश जो है देश की जनसंख्या का कितने परसेंट है, सोलह पॉइंट एक सात परसेंट है। तो इस तरीके से जो फैक्ट जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, आप यूपी से बेस्ड रिलेटेड आपको जानकारी यहाँ पर हमने देखी कि उत्तर प्रदेश की अवस्थिति जनसंख्या के लिहाज से आपको जो जानकारी होनी चाहिए वो हमने यहाँ पर देख ली। इसी तरीके से भूगोल के साथ साथ उत्तर प्रदेश के इतिहास में कुछ चीज़ों को लेकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश का जो इतिहास है अर्थात जो नामकरण की पद्धति, अर्थात उत्तर प्रदेश का जो वर्तमान नाम है उत्तर प्रदेश, ये कब कैसे पड़ा और कैसे कैसे इसका भौगोलिक जो स्वरूप है उसने धारण किया, वर्तमान स्वरूप में भी ये कैसे आया, इसको देखते हैं। तो सबसे पहली चीज़ एक जनवरी, डेट ध्यान रखिएगा, एक जनवरी अट्ठारह सौ छत्तीस, एक जनवरी अट्ठारह सौ छत्तीस को इसका नाम क्या था, उत्तरी पश्चिमी प्रांत। क्या नाम था, उत्तरी पश्चिमी प्रांत के रूप में ये एक भौगोलिक स्वरूप में आता है। उसके बाद पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ सत्तर में इसे उत्तरी पश्चिमी प्रांत अवध व आगरा के नाम से यहाँ पर इसको व्याख्यायित करते हैं। ये उन्नीस सौ नहीं होगा, ये आई अट्ठारह सौ होना चाहिए, ठीक है, अठारह सौ छत्तीस अठारह सौ सत्तर। उसके बाद बाईस मार्च उन्नीस सौ दो ईस्वी में यहाँ पे संयुक्त प्रांत अवध व आगरा नाम हो जाता है, ठीक है, नाम चेंज होता रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अठारह सौ छत्तीस में उत्तरी पश्चिमी प्रांत प्रांत अठारह सौ सतहत्तर में उत्तरी पश्चिमी प्रांत अवध व आगरा हो जाता है और उन्नीस सौ दो आते आते यहाँ पर इसे संयुक्त प्रांत अवध और आगरा कहते हैं। आगे चल के उन्नीस एक अप्रैल में, ये बाईस मार्च तक ये नाम था और एक अप्रैल को नाम यहाँ पे कर दिया गया संयुक्त प्रांत, ठीक है, आगरा और अवध हटा दिया गया और सिर्फ इसे संयुक्त प्रांत के नाम से इसे जाना गया एक अप्रैल उन्नीस सौ दो से। उन्नीस सौ छियालीस तक ये नाम चलता रहा। उसके बाद यहाँ पर एक अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में इसे स्वायत्त स्थिति प्रांत बोल दिया गया, ठीक है, एक अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में इसे स्वायत्त स्थिति प्रांत बोला गया और चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी से इसे हम उत्तर प्रदेश के नाम से जानते हैं। तो वर्तमान जो नाम आपको प्राप्त होता है अपने प्रदेश का, जो वर्तमान नाम यहाँ पे प्राप्त हुआ वो कब हमें प्राप्त हुआ, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी में उत्तर प्रदेश के वर्तमान स्वरूप के नाम को हम यहाँ पर देखते हैं। इसके बाद एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी से प्रदेश का पुनर्गठन किया गया। तो प्रदेश का पुनर्गठन भी किया गया और पुनर्गठन का समय जो था कब किया गया, एक नवंबर उन्नीस सौ छब्बीस छप्पन ईस्वी में प्रदेश का पुनर्गठन किया गया।
साथ ही यहां पर प्रदेश का विभाजन भी हो चुका है, ठीक है, यूपी का विभाजन भी हो चुका है। विभाजन होकर पहले एक स्टेट था यूपी, लेकिन वहां पर उसके बाद दो हज़ार में दो स्टेट हो गए, एक यूपी से एक अलग स्टेट का निर्माण कर दिया गया और उसका नाम क्या रख दिया गया, उत्तरांचल या उत्तराखंड वर्तमान में किया गया। तो यहां पर नौ नवंबर दो हज़ार को नौ नवंबर दो हज़ार को प्रदेश का एक विभाजन कर दिया गया और इस विभाजन में यूपी में आने वाले तेरह जिलों को पृथक करके एक अलग राज्य बनाया गया, जिसे हम वर्तमान में उत्तराखंड के नाम से जानते हैं। तो यहां पर देखिए उत्तर प्रदेश के नामकरण का जो इतिहास रहा और वर्तमान समय तक जो स्वरूप है, वर्तमान जो स्वरूप है फाइनली, ठीक है, उत्तराखंड के अलग होने के बाद जो हम मैप देखते हैं वो आपका वर्तमान स्वरूप है, जिसकी स्थिति आपको कब प्राप्त होती है, नौ नवंबर दो हज़ार ईस्वी को वर्तमान भौतिक उत्तर प्रदेश की जो स्वरूप संरचना है वो हमने यहाँ पर देखी। ये तो प्रदेश के बारे में जानकारी हो गई। उत्तर प्रदेश की राजधानी को लेकर भी देखिए, सिर्फ प्रदेश में ही परिवर्तन, उसके नामों को लेकर उसके भूगोल में नहीं परिवर्तन हुआ, बल्कि उसकी प्रशासनिक जो राजधानी रही उत्तर प्रदेश की, उसमें भी आपको परिवर्तन देखने को मिले। जैसे कि राजधानी के दृष्टिकोण से अगर हम बात करें तो अठारह सौ अट्ठावन तक, देखिए यूपी के जो अठारह सौ अट्ठावन में देखिए कौन सा था, उत्तरी पश्चिमी प्रांत अवध और आगरा, ठीक है, इस नाम से हम इसे जानते थे। और यहां पर देखिए इसकी जो राजधानी तब थी, जो इसकी पहली राजधानी आप कह सकते हैं वो कौन सी रही, आगरा। पहली राजधानी आपकी आगरा रही। उसके बाद दूसरी राजधानी आगरा के बाद, ठीक है, आगरा के बाद इसके नाम में परिवर्तन कर दिया गया और यहां पर कर दिया गया आगे चल के इसे प्रयागराज। प्रयागराज इसकी दूसरी राजधानी बनी और ये कब तक रही, दो हज़ार इक्कीस तक, सॉरी उन्नीस सौ इक्कीस तक। उन्नीस सौ इक्कीस तक प्रयागराज आपकी राजधानी रही और उन्नीस सौ इक्कीस में ही यहाँ पर एक नई राजधानी बना दी गई, नया परिवर्तन कर दिया गया इसमें, और लखनऊ को आपको वर्तमान जो भी आपकी राजधानी उत्तर प्रदेश की राजधानी है वो लखनऊ है। तो यहाँ पर पहले आगरा थी, उसके बाद प्रयागराज बना और the last वर्तमान में जो है वो आपका लखनऊ इसकी आपकी वर्तमान राजधानी है। तो वर्तमान प्रदेश की स्थिति, भौगोलिक स्थिति देख ली और वर्तमान में इसकी राजधानी की स्थिति की भी हमने यहाँ पर चर्चा कर ली। तो दो चीज़ें हमारी क्लियर हो गई आज, जो फैक्ट। अब इसके बाद अब उत्तर प्रदेश के कुछ परिचय के बारे में बात करें, जो यहाँ पर काफ़ी सारे इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं एग्जाम में, और इन एग्जाम में ये पूछे गए क्वेश्चन को आपको अच्छे से पता होने चाहिए। जैसे उत्तर प्रदेश की स्थापना का पूछ पूछ लिया जाए, उत्तर प्रदेश की स्थापना को लेकर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी गया है, उत्तर प्रदेश की स्थापना को लेकर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो यहाँ पर यह ध्यान रखना है, डेट कई बार उन्नीस सौ पचास लोगों को तो याद रहता है, लेकिन वो डेट में कंफ्यूज हो जाते हैं। वो उन्होंने जनवरी में ही दे दिया गया चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस। अब आपको अगर डेट को सही तरीके से कंफर्म याद नहीं था तो आप अगर चौबीस जनवरी को याद नहीं रख पाए तो वहां कंफ्यूज होंगे और गलत ऑप्शन टिक करके चले आएंगे। कई बार ऐसा भी करते हैं, वो डेट सेम रख देते हैं, डेट भी सेम रख देते हैं लेकिन ईयर चेंज कर देते हैं। उन्होंने कहा चौबीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन। ठीक है, अब चौबीस जनवरी आपको क्लियर था, अब पचास, उनचास, अड़तालीस में आप कंफ्यूज हो गए, तो ये दोनों तरीके से कंफ्यूज होता है। तो यहाँ पर डेट एकदम क्लियर याद रखनी है। ठीक है, स्थापना कब हुई थी? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को यहाँ पर उत्तर प्रदेश की स्थापना हुई। राजधानी हमारी क्लियर है, राजधानी यहाँ पर वर्तमान समय में लखनऊ है, इसको लेकर तो कोई कंफ्यूजन होनी नहीं है। जिलों की संख्या बदलती रहती है, नए नए जिले बनाते रहते हैं, लेकिन वर्तमान में अगर हम देखें जो प्रेजेंट सिनेरियो है वो कितने का है, पचहत्तर है, पचहत्तर जिले आपके यूपी में हैं। मंडल की बात करें, मंडल कितने मंडल में ये आपके पूरे विभाजित हैं जिले, ठीक है, तो यहाँ पे अट्ठारह हैं। अंतिम मंडल की बात करते हैं, यहाँ अलीगढ़ को बनाया गया। इसके अतिरिक्त साक्षरता का अनुपात सड़सठ है, थोड़ा कम है। ठीक है, इतनी बड़ी जनसंख्या में आपका जो साक्षरता की स्थिति है वहां पर काफी सड़सठ पॉइंट छह आठ है, इसे बढ़ाने की आवश्यकता है। तो साक्षरता दर ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है, सड़सठ पॉइंट छह आठ परसेंट। एक क्वेश्चन और है जो आप लोगों को आंसर देना है, उत्तर प्रदेश की जो साक्षरता दर है वो भारत के और राष्ट्र के औसत साक्षरता दर से ज़्यादा है या कम है, या राष्ट्र की जो साक्षरता दर है वो कितनी है, फटाफट बताइए, जल्दी से बताइए। भारत की जो साक्षरता दर है वो कितनी है, भारत की साक्षरता दर कितनी है, कितने लोगों को पता है, जल्दी से बताएं। उत्तर प्रदेश की हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। भारत की साक्षरता दर कितने लोगों को पता है, पता है किसी को या देख के बताएंगे? चलिए, साक्षरता दर के बारे में यहाँ पर हमने देख लिया। यूपी की कितनी है वो हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है। यूपी की कितनी है, सड़सठ पॉइंट छह आठ परसेंट है, सड़सठ पॉइंट छह आठ परसेंट है। चलिए, यहाँ पर आपने आ, कुछ लोगों ने आंसर दिया तिहत्तर, ठीक है, अच्छी बात है। इसके बाद चलिए, पता है तो बहुत अच्छी बात है। अब बात करते हैं लिंगानुपात की। लिंगानुपात, ठीक है, जेंडर, जेंडर कैसा है आपका यूपी और सॉरी पुरुष और एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की स्थिति कितनी है। तो भा, आ, भारत का तो नहीं है, यहाँ पर हम यूपी की बात कर रहे हैं। यूपी में देखिए काफ़ी कम है, कितनी है, सिर्फ नौ सौ बारह। एक हज़ार पर यहाँ पर कितने हैं, एक हज़ार पर नौ सौ बारह महिलाएं। तो यहाँ पर लिंगानुपात की स्थिति भी आपकी बहुत कमज़ोर है। यूपी में लिंगानुपात नौ सौ बारह है, लेकिन यहाँ पर लोकसभा और राज्यसभा की सीटें जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। कितनी? बहुत ज़्यादा हैं। अब यहाँ पर देखिए, लोकसभा की सबसे ज़्यादा जो सीटें हैं यूपी में हैं। लोकसभा की सबसे ज़्यादा जो सीटें हैं वो कहाँ हैं, यूपी में हैं। कितनी है, अस्सी सीटें हैं। ठीक है, तो अस्सी सीटें यहाँ पर लोकसभा की हैं।
इसी तरीके से राज्यसभा, लोकसभा में अस्सी सीटें हैं, राज्यसभा में इकतीस सीटें हैं। तो लोकसभा राज्यसभा अर्थात पॉलिटिकल दृष्टिकोण से आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंस है। यूपी की इंपॉर्टेंस जब आपके लोकसभा और राज्यसभा के चुनाव होते हैं तो वहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट के रूप में यहाँ पर इसे रखा जाता है। इससे अस्सी और इकतीस सीटें आपको यहाँ पर डायरेक्ट मिलती हैं। इसके बाद आता है उच्च न्यायालय, यूपी का हाई कोर्ट। यूपी का हाई कोर्ट कहाँ है? प्रयागराज में। और इसकी एक अपनी खंडपीठ भी है, कहाँ? लखनऊ में। तो मेन जो है आपका उच्च न्यायालय जो आपका सेंटर है वो आपका प्रयागराज में है और उसकी एक खंडपीठ आपकी लखनऊ में है। तो न्यायालय के दृष्टिकोण से हमने देखा। राजकीय भाषा यूपी की क्या है? राजकीय भाषा क्या है? तो उन्नीस सौ सैंतालीस से हिंदी और उन्नीस सौ नवासी से उर्दू द्वितीय भाषा, अर्थात दो हैं। राजकीय भाषाएं कितनी हैं? तो सबसे पहली चीज दो हैं। राजकीय भाषाएं यूपी कितनी है? दो हैं। पहली उन्नीस सौ सैंतालीस में घोषित की गई हिंदी को, पहली आपको हिंदी घोषित किया गया और उन्नीस सौ नवासी में उर्दू को यहाँ पर द्वितीय राजकीय भाषा के तौर पे घोषित किया गया। राजकीय खेल कौन सा है? राजकीय खेल देखिए कौन सा है? हॉकी है। राजकीय खेल हॉकी है। आ, इसके साथ साथ यहाँ पर राज्य विधानमंडल कैसा है? राज्य विधानमंडल की स्थिति कैसी है? दोनों हैं यहाँ पर। दोनों कौन से? द्विसदनात्मक व्यवस्था है। द्विसदन कौन कौन से हैं? जैसे कि आपका राष्ट्र के स्तर पर, देश के स्तर पर लोकसभा राज्यसभा है, उसी तरीके से यहां पर आपका कौन कौन सी हैं? विधानसभा और विधान परिषद। ठीक है, विधानसभा और विधान परिषद। यहां पर आपका एक उच्च सदन और एक निम्न सदन है। उच्च सदन और निम्न सदन, विधानसभा और विधान परिषद, द्विसदनात्मक व्यवस्था है। और इसके साथ साथ राज्य विधानसभा का जो गठन किया गया था यहाँ पर कब किया गया था? तो जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में ही राज्य विधानसभा का गठन हो चुका था। तो ये जो सारी पाठ्यक्रम यहाँ पर हमने देखा, जो अभी स्थिति है वो आपको यहाँ पर जानकारी मिल गई। इसके अलावा यहाँ पे उप मुख्यमंत्रियों की स्थिति दी गई है। मुख्यमंत्री आपको पता ही है, मुख्यमंत्री कौन है? तो योगी आदित्यनाथ हैं। तो यहाँ पर ये स्थिति आपको, चलिए तो यहाँ पर हमने देख लिया उत्तर प्रदेश का एक परिचय दे दे लिया, यहाँ पर प्रशासनिक व्यवस्था देख लिया और उसके कुछ फैक्चुअल चीज़ों के बारे में हमने जानकारी ले ली। और इनमें से ऐसा हर एक क्वेश्चन पूछा गया है, चाहे मंडल हो, जिले हों, स्थापना हो, साक्षरता की स्थिति हो, लिंगानुपात हो, लोकसभा राज्यसभा के संबंधित सीटें हों, उच्च न्यायालय संबंधी चीज़ें हों, राजकीय भाषा हो, राजकीय खेल हो, राज्य विधान परिषद या राज्य विधानमंडल गठन, ये सब आपको एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं, इसलिए इनको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। यहाँ से आपका अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। चलिए कुछ और चीज़ें देखते हैं, कुछ और फैक्ट भी आपको मैं बताता हूँ जो इंटरेस्टिंग है, जो आपको पता भी होंगे, उनको देख लेते हैं। राजकीय भाषा पहली चीज, राजकीय भाषा क्लियर हो गई, हिंदी और उर्दू है। राजकीय भाषा कौन सी है? हिंदी और उर्दू है। उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है? तो चौबीस जनवरी को, जब इसकी स्थापना हुई थी। उत्तर प्रदेश दिवस की तिथि क्या है? तो चौबीस जनवरी है। कौन सी है? चौबीस जनवरी है। उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाएगा? उत्तर प्रदेश दिवस चौबीस जनवरी को। राजकीय चिन्ह क्या है? राजकीय चिन्ह आपका मछली है। कौन सी है? मछली। राजकीय चिन्ह मछली है, ठीक है। लोगो आप देखिए, यूपी सरकार का लोगो जब आप देखिए तो उसमें दोनों साइड पे यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर ये दो आपके लोगो यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें मछली बनी हुई होती है। इसी तरीके से राजकीय पशु कौन सा है? यूपी का जो राजकीय पशु है वो है बारह सिंघा। यूपी का राजकीय जो पशु है वो कौन सा है? बारह सिंघा। राजकीय चिन्ह मछली है, राजकीय पशु आपका बारह सिंघा है। राजकीय पुष्प कौन सा है? राजकीय पुष्प यूपी का कौन सा है? पलाश। कौन सा है? पलाश जो है इसका राजकीय पुष्प है। इसी तरीके से राजकीय पक्षी की बात की जाए तो सारस या क्रौंच। राजकीय पक्षी कौन सा है? सारस या क्रौंच जो है इसका आपका राजकीय पक्षी है। राजकीय वृक्ष कौन सा है? तो राजकीय वृक्ष आपका अशोक है। राजकीय वृक्ष अशोक है। राज्यपाल यहाँ पर श्रीमती आनंदीबेन पटेल और मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ। तो ये आपको उत्तर प्रदेश के राजकीय स्थितियों के बारे में जानकारी एक बार हमने देख ली। राजकीय भाषा हिंदी उर्दू, उत्तर प्रदेश दिवस चौबीस जनवरी, राजकीय चिन्ह मछली, राजकीय पशु बारहसिंघा, राजकीय पुष्प पलाश, राजकीय पक्षी सारस या क्रौंच और राजकीय वृक्ष आपका अशोक, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री आपके योगी आदित्यनाथ। इसके अलावा अब यहां पर देखिए उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। इसके बारे में हमने जानकारी पहले ही यहाँ पर ले ली है कि उत्तर प्रदेश की यहाँ पर जो जानकारी है, जो स्थिति है वो हमने यहाँ पर देखी। इसके बाद क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का स्थान राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के बाद चौथा है। तो यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए, कई बार इस तरह क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्षेत्रफल के लिहाज से सही क्रम में बताइए, स्टेट बताना होता है, उसमें एक सही क्रम में लगाने को बोल दिया जाता है, आगे पीछे नाम दे दिए गए राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या मध्य प्रदेश। अब आपको पता है पहले चार कौन से हैं, तो सबसे बड़ा क्षेत्रफल वाला राज्य आपको पता है पहला कौन है, पहले स्थान पे आपका राजस्थान हो गया, दूसरे पे आपका महाराष्ट्र हो गया, तीसरे पे आपका मध्य प्रदेश हो गया और चौथा स्थान हमारे उत्तर प्रदेश का हो गया। तो उत्तर प्रदेश क्षेत्रफल के लिहाज से किस स्थान पे आता है भारत में? चौथे नंबर पे आता है, इसको भी हमें ध्यान रखना है। इसके बाद उत्तर प्रदेश की सीमाएं किससे लगती हैं, उत्तर प्रदेश की सीमाएं किससे किससे लगती हैं? तो अगर हम केंद्र शासित प्रदेश और राज्य दोनों को मिलाकर बात करें तो टोटल कितने लगते हैं? नौ। कितने लगते हैं? नौ लगते हैं। अगर सिर्फ राज्य पूछे, केंद्र शासित प्रदेश नहीं पूछता है तो आठ, तब कितने हो गए? राज्यों से पूछे तो आठ, राज्यों केंद्र शासित प्रदेश दोनों से मिलाकर पूछे तो नौ, और अंतरराष्ट्रीय सीमा को मिला ले तो यहां पर एक आपका नेपाल लग जाता है। तो आठ राज्य, एक केंद्र शासित प्रदेश और एक अंतरराष्ट्रीय देश यहां पर नेपाल के साथ यहां पर यूपी की सीमाएं लगती हैं।
इसके अलावा यूपी का कुछ क्षेत्र जो है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में भी आता है, अर्थात दिल्ली एन सी आर के अंतर्गत भी आता है, ठीक है, जैसे आपका गाजियाबाद, तो यहाँ पर आपका राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र जो है वो आपका उसमें भी आपका कुछ क्षेत्र जो होता है दिल्ली एन सी आर में आता है, कुछ नोएडा का भाग आता है, कुछ यहाँ पर इसका भाग आता है, कुछ और क्षेत्रों को भी दिल्ली एन सी आर में बात जाने की बात की गई है, उसमें शामिल करने की भी बात की गई है। चलिए, तो ये जानकारी भी हमने यहाँ पर देख ली। इसके बाद स्वतंत्रता के बाद प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजनी नायडू। कौन सी थी? आपको यहाँ पर कुछ और फैक्ट यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है, इन फैक्ट को भी ध्यान रखिएगा, ये भी आपको क्वेश्चन में पूछता है। तो स्वतंत्रता के बाद स्वतंत्रता सेनानी थी, कौन थी? सरोजनी नायडू, जिन्हें पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से यहाँ पर दो मार्च उन्नीस सौ उनचास तक उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रांत की राज्यपाल बनाया गया। तो उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल कौन रही? सरोजनी नायडू। कितने साल के लिए रही? तो यहाँ पर उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से मार्च उन्नीस सौ उनचास तक यहाँ पर उत्तर प्रदेश की यहाँ पर राज्यपाल के तौर पर उन्होंने काम किया। इसके बाद सत्तर वर्ष बाद स्वतंत्र प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल के रूप में उनतीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को शपथ ग्रहण यहाँ पर आपको किसके द्वारा किया गया? तो आनंदीबेन पटेल के द्वारा यहाँ पर किया गया। इसके बाद उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनने का भी यहाँ पर अवसर दो महिलाओं को मिल चुका है, ठीक है, दो महिलाओं को मिल चुका है यहाँ पर। किसे किसे? तो सुचेता कृपलानी, सुश्री मायावती। तो दो महिलाएं जो आपके उत्तर प्रदेश की यहाँ पर मुख्यमंत्री के तौर पे रह चुकी हैं, दोनों का नाम ध्यान रखना है। दो महिलाएं जो रही हैं यूपी की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। पहली कौन सी थी? पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी, और दूसरी कौन सी है यहाँ पर? सुश्री मायावती। राज्यपाल के तौर पर देखें तो यहाँ पे सरोजनी नायडू और आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल। तो यहाँ पर दो आपकी महिला राज्यपाल भी हो गई, दो आपकी महिला मुख्यमंत्री भी हो गई। इसके बाद उत्तर प्रदेश में अब तक कितने राज्यपाल हुए हैं? तो तैंतीस राज्यपाल हुए हैं। कितने राज्यपाल हुए हैं? तैंतीस राज्यपाल हुए हैं। आनंदीबेन पटेल इसकी चौंतीसवीं राज्यपाल बनी है, ठीक है, चौंतीसवीं राज्यपाल यहाँ पे आनंदीबेन पटेल बनी। साथ ही यूनाइटेड प्रोविंस अर्थात जो संयुक्त प्रांत था, ठीक, संयुक्त प्रांत के समय sir Harcourt Butler, sir Graham Haigh, sir Marsh Gammier Hallett, sir Francis Burner Billiet, ये सभी आज़ादी के पूर्व तक राज्यपाल रहे। तो आज़ादी के पूर्व की अगर स्थितियों की हम बात करें तो आज़ादी से पूर्व कौन कौन रहा? यूनाइटेड जब संयुक्त प्रांत के तौर पर हम राज्य को जानते हैं तो कितने हो गए? पहले यहाँ पर सर हरकोर्ट बटलर, दूसरा यहाँ पर आपका सर ग्राहम हैग, तीसरा यहाँ पर आपका सर मार्स गैमियर हैलेट और चौथा यहाँ पर सर फ्रांसिस बर्नर बिलिये। ये सभी के सभी आज़ादी से पूर्व यहाँ पर राज्यपाल के तौर पर इन्होंने काम किया। आज़ादी के बाद अगर यहाँ पर बात करें तो सरोजनी नायडू और जस्टिस यहाँ पर बीबी मलिक यहाँ पर यूनाइटेड प्रोविंस के राज्यपाल रहे। इसके बाद यूनाइटेड प्रोविंस से नाम बदलकर उत्तर प्रदेश होने के बाद एच पी मोदी, कौन बना? एच पी मोदी। तो नाम उत्तर प्रदेश का उत्तर प्रदेश कब पड़ा? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो तब यहाँ पर जो आपके राज्यपाल रहे उस समय जो राज्यपाल बने आपके उत्तर प्रदेश नाम के समय जो राज्यपाल बने वो तो है एच पी मोदी। यहाँ पर स्वतंत्र भारत उत्तर भारत के प्रथम राज्यपाल यहाँ पर बन जाते हैं। इसके साथ साथ आज़ादी के बाद उत्तर भारत का सॉरी उत्तर प्रदेश का नाम होने पर यहाँ के पहले राज्यपाल के रूप में भी आप इन्हें देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए तो के एम मुंशी जो हैं आज़ादी के बाद उत्तर प्रदेश के नाम होने पर, आज़ादी के बाद जब उत्तर प्रदेश का आपका नाम बनता है तो यहाँ पर ये राज्यपाल बन जाते हैं। उसके बाद कौन से? एम मुंशी बनते हैं। प्रधानमंत्री जो नरेंद्र मोदी हैं यहाँ पर बात करें तो गुजरात से हैं और यूपी के वाराणसी से वो सांसद हैं, ये हम सबको पता है। तो प्रधानमंत्री जो हैं नरेंद्र मोदी वो बेसिकली हैं गुजरात के रहने वाले, लेकिन उन्होंने अपना जो लोकसभा चुनाव क्षेत्र चुना वो वाराणसी को चुना, वहां से जीत के आए हैं। और इसलिए यूपी को अगर देखा जाए तो वर्तमान समय में जो प्रधानमंत्री है वो कहाँ से हैं? यूपी से हैं, क्योंकि यूपी के सांसद क्षेत्र से चुने गए हैं, वाराणसी से चुने गए हैं। इसलिए बोला जा रहा है कि इस समय वर्तमान समय में जो भारत का पीएम है वो कहाँ से है? यूपी से है, वाराणसी के क्षेत्र से है। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो प्रधानमंत्री का जो जन्म स्थान है वो गुजरात है और हमारे यहाँ की जो राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, उनका भी अगर हम देखें तो उनका भी जो संबंध है कहाँ से है? गुजरात से है। तो इस तरीके से देखा जाए तो भारतीय प्रधानमंत्री और राज्यपाल यूपी की दोनों ही यहाँ पर कौन है? गुजरात की रहने वाली हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आनंदीबेन पटेल के बारे में देख लिया। अब आनंदीबेन जो पटेल हैं यहाँ पर देखें तो हमारे यहाँ सिर्फ राज्यपाल के तौर पर ही नहीं काम किया है, उन्होंने गुजरात की प्रथम महिला मुख्यमंत्री के तौर पर भी काम किया है। ठीक है, गुजरात की प्रथम महिला मुख्यमंत्री अगर कौन रही उनको भी ध्यान रखिएगा। कभी कभी व्यक्ति विशेष से रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछा जाता है जो आपके राज्य से ही है लेकिन उससे बाकी उसने क्या अचीवमेंट की है उसको लेकर क्वेश्चन पूछ सकता है। तो इसलिए यहाँ पे आनंदीबेन पटेल के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो मुख्यमंत्री जो पद है वो किसका है? सॉरी आनंदीबेन पटेल जो हमारे यहाँ की राज्यपाल हैं वो इससे पहले जो काम किया है गुजरात की प्रथम महिला मुख्यमंत्री के तौर पर भी काम कर चुकी हैं बाईस मई दो हज़ार चौदह से लेके सात अगस्त दो हज़ार सोलह तक। तो यहाँ पर उन्होंने दो साल इसमें काम किया। उसके बाद उन्होंने छत्तीसगढ़ के राज्यपाल के रूप में काम किया। ठीक है, छत्तीसगढ़ के राज्यपाल के रूप में पंद्रह अगस्त दो हज़ार अठारह से अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस तक उन्होंने काम किया। और इसके बाद यहाँ पर देखें तो मध्य प्रदेश की राज्यपाल के तौर पर भी उन्होंने काम किया तेईस जनवरी दो हज़ार अठारह से अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस तक उन्होंने यहाँ पर मध्य प्रदेश के, अर्थात एक समय पर यहाँ पर दो राज्यों की राज्यपाल रही हैं। ठीक है, एक ही समय पर दो राज्यों की राज्यपाल के तौर पर यहाँ पर काम किया है।
इसको ध्यान रखना है। आनंदीबेन पटेल एक समय पर दो राज्यों के राज्यपाल के तौर पर भी उन्होंने काम किया। और दो राज्य कौन कौन से थे? छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में यहाँ पर उन्होंने एक टाइम पे कार्यकाल किया। और कब से कब तक? तो जनवरी से जुलाई तक, ठीक है, जनवरी से जुलाई तक करीब छह से सात महीने उन्होंने दो राज्यों के राज्यपाल के तौर पर भी काम किया है। उसके बाद फिर यहाँ पर उत्तर प्रदेश की यहाँ पर दूसरी महिला व स्वतंत्र उत्तर प्रदेश की यहाँ पर प्रथम महिला राज्यपाल के तौर पर उनतीस जुलाई से यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस से उन्होंने वर्तमान तक यहाँ पर अभी वर्तमान में हैं भी, तो यहाँ पर राज्यपाल के तौर पर सुशोभित हैं। इसके बाद ये हमने यहाँ पर देख लिया आनंदीबेन पटेल से संबंधित यहाँ पर कुछ फैक्ट के बारे में जानकारी ले ली। यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश के सात जिले जो कि दिल्ली एन सी आर में सम्मिलित हैं, मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर। ठीक है, कितने हो गए? सात शामिल हैं। कौन कौन से? मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर। कुछ और की बात भी की गई है जिसमें शा, शामली को भी यहाँ पर शामिल करने की इसमें बात की गई है। तो यहाँ पर शामली जैसे क्षेत्रों को भी इसमें शामिल करने की बात की गई है। अगर उसको भी यहाँ पर मिला लेते हैं तो ऐसे तीन क्षेत्रों को यहाँ पर और भी दिल्ली एन सी आर में शामिल करने की सिफारिश यहाँ पर यूपी सरकार के द्वारा की गई है। तो फिलहाल यहाँ पर देखें तो सात आपके उत्तर प्रदेश के जो जिले हैं वो आपके दिल्ली एन सी आर के अंतर्गत आते हैं। पांच जिले देखिए, पांच जिले, तीन यहाँ पर नहीं, पांच जिले यहाँ पर आपके प्रस्तावित हैं जो कि आपको कहाँ शामिल, एन सी आर में शामिल करने के लिए पांच जिले प्रस्तावित हैं। कौन कौन से? शामली, ठीक है, पहला शामली, दूसरा यहाँ पर आपका मथुरा, तीसरा आपका हो गया अलीगढ़, चौथा हो गया आपका हाथरस और पांचवा हो गया आपका सहारनपुर। ये पांच जिले हैं जो वर्तमान समय सात शामिल हैं और पांच और दिल्ली एन सी आर में आपको शामिल करने की बात की गई है। अगर ये हो जाते हैं तो टोटल कितने हो जाएंगे? टोटल हो जाएंगे सात प्लस पांच बराबर बारह। टोटल कितने हो जाएंगे? बारह जो आपके जिले हैं वो दिल्ली एन सी आर के क्षेत्र में आपको सम्मिलित हो जाएंगे। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो अभी वर्तमान में सात हैं, पांच और हो जाएंगे तो टोटल बारह की संख्या हो जाएगी। पांच कौन कौन से प्रस्तावित हैं? तो आपको शामली, मथुरा, अलीगढ़, हाथरस और सहारनपुर, इनके नाम ध्यान रखने हैं। चलिए ये हो गया आपको कुछ फैक्ट।